पेट्रोल एवं डीजल की दर लगातार बढ़ रही है। कोरोना महामारी के बीच महंगाई की मार ने लोगों का जीना दूभर कर दिया है। पेट्रोलियम पदार्थ की कीमत बढ़ने के साथ ही अन्य सामग्रियों की कीमत भी तेजी से बढ़ रही है। शहर में पेट्रोल की कीमत एक सौ ग्यारह रुपये उनचास पैसे तो डीजल सौ रुपये सत्तर पैसे तक पहुंच गया है। इससे व्यवसायी से लेकर विभिन्न वर्ग के लोगों की जीविका बुरी तरह से प्रभावित हुई है। पेट्रोलियम दर वृद्धि को लेकर लोगों से असंतोष का माहौल अब बढ़ने लगा है।
कोविड महामारी के कारण उपभोक्ता अनेकों समस्या से गुजरना पड़ा है। ऐसे समय में पेट्रोलियम पदार्थ की दरों में हो रही बढ़ोतरी उपभोक्ताओं की जेब को खाली कर रही है। इसके कारण सभी अत्यावश्यक सामग्रियों के दाम भी सातवें आसमान पर पहुंच गए हैं। प्राइवेट नौकरी करने वाले सुधीर ने कहा कि घर से गाड़ी लेकर निकलने में डर लगता है। घर से मेरा ऑफिस सात से आठ किलोमीटर है। इतनी दूरी पैदल चलकर तो नहीं जा सकते। ऑटो की बात न करे तो बेहतर है। पहले जिस जगह के लिए दस रुपए लगते थे, अब उस जगह के लिए बीस रुपए लग रहे हैं। ऐसे में अपना वाहन ही एकमात्र भरोसा है। ऐसे में अब तेल के दाम जिस तरह से बढ़ रहे हैं, उसे देखते हुए कुछ समझ में नहीं आ रहा। अक्टूबर महीने में तीन दिन को छोड़कर हर रोज पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़े हैं। शहर में पिछले दस दिनों के दौरान सात बार ईंधन के दाम बढ़ाए गए। नौ अक्टूबर को शहर में पेट्रोल की कीमत एक सौ नौ रुपये सत्तावन पैसे और डीजल की कीमत अट्ठानवे रुपये तिरपन पैसे प्रति लीटर थी। दस दिनों के भीतर पेट्रोल एक रुपये अट्ठानवे पैसे जबकि डीजल दो रुपये सत्रह पैसे महंगा हो गया। कच्चा तेल का भाव नब्बे डॉलर प्रति बैरल तक पहुंचने का अनुमान है। ऐसे में पेट्रोल डीजल में इजाफा होना तय है।